मित्रों आज के बेडियों में मैं आपसे बात करने वाला हूँ कि 13 नवंबर 2020 का दिन करकरासी वालों के लिए कैसा बीतेगा आज के दिन आपके जीवन में क्या-क्या पडिवर्तन क्या-क्या बदलाब होगा लेकिन सबसे पहले मैं आपसे बात करने वाला हूँ 13 नवंबर 2020 के पंचांग के बारे में आज तिथी है त्रियों दसी नक्षत्र है चित्रा पक्ष है क्रिस्न पक्ष दिन है सुक्रवार आज के दिन सुर्य उद्य का समय है छे बजी के 42 मिनट में सुर्य अस्त का समय है पंच बजी के 28 मिनट में रितु है हे मन्त आज का दिन काल है 10 घंट 45 मिनट 49 सेकेंड का महिना है कार्तिक आज के दिन सुभ शमय सुरू होता है 11 बजी के 20 मिनट एम से 11 बजी के 55 मिनट एम तक असुभ काल सुरू होता है 8 बजी के 51 मिनट एम से 9 बजी के 34 मिनट एम तक राहु काल सुरू होता है दस बज के 44 मिनट एम से बारह बज के 5 मिनट पीम तक दिसा सूल है पस्चिम दिसा की ओर तो ये था आज का पंचांग इस वीडियो के अंत में आज के दिन का अनोखा टोट का भाग्य साली रंग और भाग्य साली अंक है तो आप उसे भी देखें लेकिन सबसे पहले इस वीडियो को आप लाइक कर दें साथ में चैनल को सबस्क्राब कर दें और वीडियो को बड़े ही ध्यान से आप सुनने का प प्रभाबसाली लोगों का सहयोग प्रभाबसाली लोगों का सपोर्ट आपके उतसाह को दोगूना कर देगा और इस कारण से आने वाले शमय के दोरान आप जो भी करना चाहेंगे उस काम को करने में आपको सफलता मिलेगा क्योंकि आने वाले शमय के दोरान ऐसे हालातों में आपका शमय आपका शाथ अबश्य देगा मित्रों आप में से जिन लोगों ने जिन दर्सकों ने आने वाले समय से पहले धन संपती का निवेस किया था तो पहले किये गए निवेस के कारण आने वाले शमय के दोरान धन संपती के मामलों में कहीं कोई पड़ेसानी नहीं होगा लेकिन आने वाले शमय के दोरान आपके घर पड़िबार के मामलों में आपको पड़ेसानी का शामना करना पड़ेगा मित्रों आने वाले शमय के दोरान आपके घर पड़िबार के मेंबर आपका साथ देंगे आपका सपोर्ट करेंगे लेकिन आपके घर पड़िबार बालों की मांगे बहुत जयादा होगी और उनकी डिमांड को पूरा करते करते आपके घर पड़िबार का माहौल आपके घर का वाताबरन बहुत ही जियादा खराब होगा वैसे अगर आपके प्रेम संबंध की बात करें तो प्रेम संबंध के दृष्टी कौन से आपका शमय सामानने रहेगा दोस्तों आने वाले शमय के दृष्टी में प्रगाधता के कारण रोमैंस का फूल खिल सकता है और आने वाले शमय के दृष्टी के दृष्टी का प्रेम संबंध सामानने होने के बाबजूद बहुत जियादा बिहतर और सांदर होगा तो इसके बाद बात करते हैं कि आने वाले शमय के दृष्टी के दृष्टी का भाग्यसाली रंग और भाग्यसाली अंक क्या है दोस्तों आने वाले शमय के दोरान अपने समय को बिहतर और सांदर बनाने के लिए आपको गडीब कन्याओं में खीर बाटना होगा अगर आप ऐसा कर पाते हैं तो आपका आने वाला शमय सांदर हो जाएगा आज आपके लिए भाग्य साली रंग है भुरा और सलेटी आज आपके लिए भाग्य साली अंक है चार यनी की फोर तो यही था आज के दिन का रासी फल तो इस वीडियो को आप लाइक कर दे साथ में चैनल को सब्सक्रेब कर दे इस वीडियो को आप हर जगह से यर कर दे धन्यवाद